बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की जो हमारी वीडियो है वो डिफरेंस के ऊपर है, क्वालिटेटिव, Quantitative और मिक्स्ड के ऊपर, ठीक है। इस वीडियो से पहले जो हमने वीडियो बनाई थी वो एट स्टेप्स से रिसर्च प्रोसेस के, वो ये हैं। ये ब्रीफ ब्रीफ जो है ना इनका इंट्रोडक्शन मैंने दिया हुआ है, ठीक है, पहले वीडियो में। और जो आज की वीडियो है वो इसके ऊपर है, डिफरेंस के ऊपर। फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो है ना हम जो बाकायदा रिसर्च शुरू होती है जिस तरीके से, उसको हम जो है ना कवर करेंगे। तो पहले इसको देख लेते हैं, अंडरपाइनिंग फिलॉसफी। अब ये Quantitative रैशनलिज्म है, ये Qualitative एम्पिरिसिज्म है, और इसमें मिक्स्ड में ये समझ लें कि ये तीन दोनों की क्वालिटीज़ आ जाती हैं। नोट्स बाकी मैंने यहाँ दिए हुए हैं। अब ये क्या है, ये स्ट्रक्चर्ड होती है, रिजिड होती है, प्री। अब इन तीनों को आप अलग भी लिख सकते हैं कि ये जो ना Quantitative रिसर्च जो होती है, अप्रोच जो होती है वो स्ट्रक्चर होती है, ये अनस्ट्रक्चर होती है, ये रिजिड होती है, वो फ्लेक्सिबल। ये पॉइंट्स आपके अलग अलग बन सकती हैं, ठीक है। प्री डिटरमाइंड होती है <coughs> जो Quantitative होती है, ये अब ये ओपन मेथोडोलॉजी मेथडोलॉजी होती है, ठीक है। ये क्वांटिफाई होती है, ये क्वांटिफाई नहीं, डिस्क्रिप्शन होती है, इसमें डिस्क्राइब किया जाता है। Emphasize some of their measurement, classification variables, emphasize on description of variables, ठीक है। ये चीज़ें हैं और ये एनालिसिस। आपको ये डिफरेंस मैं, बल्कि मैं ऐसा करता हूँ, डिफरेंस तो आपने देख ही लिया है, तो वीडियो को खाम खा इसमें क्यों वेस्ट करते हैं, आप पढ़ लीजिएगा। जो हमारा मेन टॉपिक है वो है Literature review। Literature review का मतलब होता है अगर कोई आप रिसर्च कर रहे हैं तो उस टॉपिक के ऊपर पहले कितनी रिसर्चेज, सर्चेज, बुक्स या आर्टिकल, जो कुछ भी उस मटेरियल ऑलरेडी लिखा जा चुका है उसको पढ़ना है, उसको समझना है, ठीक है। Literature review ये कहते हैं। <coughs> There are four step involve in conducting literature review। अब पहला पहला जो इसका स्टेप है वो है searching for existing literature in your area of study, reviewing the selected literature, theoretical framework, developing conceptual framework. <coughs> Literature review आपको समझ आ गई। इसके सोर्सेज भी होते हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। पहले क्या है कि literature in your area, for this purpose you have to set parameter of search which means compiling a bibliography. Bibliography का मतलब होता है कि list of books और specific authors, publisher, specific subject. तो एक सब्जेक्ट के ऊपर जो है ना किसी ऑथर की जो वर्क होता है, रिटन वर्क, उसको बिब्लियोग्राफी में शुमार किया जाता है। तो उसको हम लिस्ट को तैयार करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल <coughs> कि हमने ये ये चीज़ें जो है ना पढ़नी है। There are three common sources. अब Literature रिव्यू के लिए जो हम सोर्स इस्तेमाल करते हैं उनके सोर्स हैं, बुक्स हैं, जर्नल्स हैं, इंटरनेट है। सबसे ईजीएस्ट जो है ना वो इंटरनेट है, इसमें एवरीथिंग अवेलेबल होती है। मतलब अब बुक्स को समझ ले, Qualitative and quantitative approach literature review in depth. Books जो है इन डेप्थ आपको मुताला करने के लिए मदद देती हैं। जर्नल्स में क्या होते हैं, अप टू डेट होती हैं डेली बेसिस के ऊपर। मिसाल के तौर पर बुक्स जो है ना एक साल पहले पब्लिश हुए हैं, दो साल, तीन साल। जर्नल्स में एवरी वीक, एवरी मंथ इस तरह से जो है ना <coughs> पब्लिश होते रहते हैं। तो मतलब आपकी जो इन्फॉर्मेशन होती है वो जो है ना वाइडर रेंज में होती है और दूसरी बात यह है कि वो अप टू डेट होती है, फ्रेश होती है। इंटरनेट में क्या होती है कि इसमें सब कुछ मौजूद होता है, जर्नल्स भी मौजूद होते हैं, बुक्स भी मौजूद होते हैं, तो ये चीज़ें। अब आगे है reviewing reviewing the selected literature. Next step is to start reading the critically to pull the together themes, issues. इसके थीम्स, इश्यूज जो है ना, ये जो Literature Review के लिए हमने जो सोर्सेज लिए हुए हैं, बुक्स या जर्नल्स लिए हुए हैं, उनको हम स्टडी करते हैं क्रिटिकली, ठीक है। क्रिटिकली उनमें फिर उनकी थीम्स हैं या जो इश्यूज हैं वो हम हाईलाइट करते जाते हैं या अलग लिखते जाते हैं जो हमारी स्टडी से रिलेटेड होती है। Unless you have theoretical framework of these in mind. अब हमारे जहन के अंदर जो है ना एक थ्योरी या एक कॉन्सेप्ट जो है ना बिल्ड हो जाता है आ, इस चीज़ के बारे में, इस टॉपिक के बारे में, तो वो होते हैं थियोरेटिकल फ्रेमवर्क। अब हम देखते हैं क्या है। To create your own theoretical framework you can follow these three steps. Identifying your key concepts, जो मेन मेन कॉन्सेप्ट्स हैं वो हम आइडेंटिफाई करेंगे। इवेल्युएट मतलब उसका तजज़िया करेंगे, उसका एनालिसिस करेंगे। एक्सप्लेन रेलिवेंट थ्योरीज, उससे मुतालिक जो थ्योरीज हैं वो हम एक्सप्लेन करेंगे। Showing how your research fits into existing research. अब हम ये शो करेंगे कि हमारी जो रिसर्च है वो ऑलरेडी रिसर्च में ऐड हो रही है, उसमें उसको फ़ायदा दे रही है या उसमें बेहतरी के लिए है। अब लास्ट जो स्टेप है Literature Review का वो ये है डेवलपिंग कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क। अब हम यहाँ कॉन्सेप्ट जो है ना इंक्लूड्स करेंगे, one or more formal theories, ठीक है, एक या दो से ज़्यादा थ्योरीज जो है ना हम ऐड करेंगे। It is used to show relationship among these ideas and how how they relate to research study. The key steps for development of the conceptual framework are identifying the key variables, draw out key variables within something you have already written about the subject area. Here is your literature review. अब आपका Literature Review आ गया। खैर ये वीडियो हमारी यहीं पर ख़त्म होती है और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। <coughs> अब हमारी जो है ना रिसर्च प्रॉपर उसके स्टेप शुरू हो चुके हैं। किसी भी रिसर्च को शुरू करने से पहले दो चीज़ें अहम होती हैं। पहला होता है उसका फार्मुलेटिंग रिसर्च प्रॉब्लम। <coughs> हमें रिसर्च प्रॉब्लम या रिसर्च प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना होता है और उसके बाद हमें जो है ना अपनी रिसर्च शुरू करने से पहले जो काम करना होता है वो है Literature Review। हमने Literature Review को आप अच्छी तरह से समझ लिया है। इसका जो मेन कॉन्सेप्ट है वो यही है कि आपकी स्टडी, आपकी जो इंटरेस्ट का टॉपिक है जिस पर आप रिसर्च करने जा रहे हैं, उस पर जो ऑलरेडी वर्क हो चुका है उसको रीड आउट करना, क्रिटिकली इवेल्युएट करना होता है, ठीक है। उसके बाद जो है ना हम अब नेक्स्ट टाइम में हम फॉर्मुलेटिंग रिसर्च प्रॉब्लम है उसके उसको कवर करेंगे, ताकि फिर एक दो तीन चार वीडियो में इंशाल्लाह जो है ना पूरा रिसर्च का प्रोसेस जो है ना वो कवर हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।